darr ek ehsaas में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको सुनने को मिलती हैं डरावनी और सच्ची भूतिया कहानियाँ। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रभास है और सबसे पहले मैं आपको अपनी जानकारी देना चाहूँगा। मैं एक गरीब परिवार में पला बड़ा, लेकिन मेरे सपने बड़े हुआ करते थे। भले ही मैं उन सपनों को पूरा नहीं कर पाता था, लेकिन सपने लेना कौन सी बुरी बात है, इससे कौन सा कोई टैक्स कटता है। इसीलिए मैं बड़े-बड़े सपने लिया करता था। सोचा करता था कभी इन सपनों को पूरा भी करूंगा। मैं बड़े घर के सपने लेता था, बड़ी गाड़ी के सपने लेता था। भले ही इस समय मेरे पास साइकिल तक नहीं थी, लेकिन एक ना एक दिन मैं गाड़ी ज़रूर खरीदूंगा, ये मैंने मन में ठान लिया था। और उसके बाद मैं पढ़ाई में भी ध्यान देता था। शायद भगवान ने मेरा दिमाग काफ़ी तेज़ बनाया और किसी ना किसी काम के लिए तो बनाया ही होगा, इसीलिए भगवान का मैं शुक्रिया हमेशा किया करता था। और उसके बाद मैं जब 8वीं कक्षा में था तभी मैंने सोच लिया था, इस तरह से घर की गरीबी नहीं जाने वाली और पढ़ाई मैं छोड़ नहीं सकता। पढ़ाई के साथ-साथ कौन सा काम करूं कि चार पैसे बन जाएं। तभी से शायद मेरा दिमाग चलना शुरू हो गया था। हमारे इस शहर में बारिश बहुत ज़्यादा हुआ करती थी और जब बारिश होती थी जो नालियां थी वो बंद हो जाती थी, सड़कों पर पानी आ जाता था। और यहाँ कई लोग जो सुबह-सुबह काम पर जाते थे, इन गलियों से निकलने में उन्हें बहुत परेशानी होती थी। जूते गीले हो जाते थे, पैंट गीली हो जाती थी और मैं एक लकड़ी का बड़ा सा फट्टा लेकर ऐसी ही बारिश का इंतज़ार करता रहता था। यहाँ जब बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा बारिश होती, मैं बड़ा सा फट्टा लेकर सड़क के करीब खड़ा हो जाता, उस सड़क पर फट्टा बिछा देता। उसके बाद वो काम पर जाने वाले लोग मुझसे बिना पूछे चढ़ने की कोशिश करते और मैं कहता, एक रुपया देना होगा, फट्टे से आप दूसरी तरफ जा सकते हैं। पहले तो वो घूर कर देखते, लेकिन एक रुपया उनके लिए कुछ नहीं था। इस तरह करीबन 50 से 60 लोग उस जगह से गुजरते और मैं 50 से 60 रुपए की कमाई कर लेता। फिर मैं ऐसी जगह ढूंढता जहां पानी ज़्यादा हो, ईंटें लेकर, फट्टे लेकर ऊपर से रास्ता बना देता और वो इन बारिश से भरे हुए पानी की सड़कों के ऊपर से गुजर सकते थे बिना कपड़े खराब किए। भले ही मेरे कपड़े खराब हो जाते थे, लेकिन बारिश के उस दिन मैं 2 से 300 रुपए की कमाई किया करता था। और जब वो पैसे मैं घर लेकर आता, माँ को देता, मैं माँ से मांगता तक नहीं था कि मुझे खर्च करने हैं।
माँ की आंखों में वो खुशी देखकर मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाया करता था। मेरे पिता डांटा करते थे, तुम्हारी काम करने की उम्र नहीं है, और मैं भी उन्हें कहता, कोई कहकर बता दे कि मैं काम कर रहा हूँ, मैं हार्ड वर्क नहीं कर रहा, स्मार्ट वर्क कर रहा हूँ। इस तरह मैंने अपने पिता को समझा दिया था, मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगा जिससे मेरी पढ़ाई में खलल पड़े। लेकिन फिर भी पैसे कमाने की आग थी, पैसे कमाने की भूख थी मेरे अंदर। नौवीं कक्षा में हो चुका था मैं, लेकिन मेरे पिता के पास उस समय पैसे नहीं थे। उन्हें काम से निकाल दिया गया था और वो बहुत ज़्यादा रोया करते थे, मुझसे माफ़ी मांगा करते थे और कह रहे थे, तुम्हें पढ़ाने के पैसे नहीं हैं, अगर तुम्हें पढ़ाया तो घर में राशन नहीं ला पाऊंगा, शायद तुम्हें काम करना होगा। तब मैंने अपने पिता से कहा था, अगर मैं अपनी पढ़ाई के पैसे भी निकाल लूं, उसी के साथ घर में राशन के पैसे भी निकाल लूं, तो आप कुछ कहेंगे तो नहीं? पिता ने कुछ नहीं कहा। इसके बाद मैं केबल टीवी वाले के पास गया था और उन्हें कह रहा था, शहर में बहुत लोग कुंडी लगाते हैं, यानी फ्री में केबल देखने की कोशिश करते हैं। अगर मैं गलियों में घूम घूम कर आपको पकड़वाऊं तो आप मुझे सौ रुपये देंगे? वो बात मान गए। इस तरह एक महीने में अपने शहर में जितने भी लोगों ने वो केबल टीवी की तार को चोरी किया हुआ था, सबको पकड़वाया। पाँच हज़ार की कमाई की थी मैंने और पाँच हज़ार से एक हज़ार रुपये से फीस भरी, बाकी माँ को पकड़ा दिए घर के राशन के लिए। मैं एक रुपया तक खर्च नहीं करता था। मैं अमीर बनना चाहता था और ये पहला तरीका होता है अमीर बनने का। अपनी जितनी बुरी आदतें हैं छोड़ दो, अपने सपनों को भींच कर रखो, खर्च बिल्कुल बंद कर दो तो पैसे आपके बचे रहेंगे। उन पैसों को बढ़ाना शुरू कर दो और मैं बस अब यही करना चाहता था। इस तरह धीरे धीरे अलग अलग तरह के काम करना, साथ में पढ़ाई को जारी रखना। मेरा दिमाग तेज होता जा रहा था और मैं कॉलेज तक पहुंच गया था। कॉलेज में भी पहनने के लिए कपड़े नहीं होते, लेकिन मैं बात ऐसे करता कि मेरे दोस्त मना नहीं कर पाते। उनके कपड़े उधार लेकर भी मैं कॉलेज में चले जाया करता था और सबको दिखाता था, नए कपड़े लिए हैं। हर कोई पूछता, तुम्हारे पास तो पैसे बहुत हैं, हर बार नए नए कपड़े पहनकर आते हो। मैं उन्हें कुछ बताता नहीं, हर बार नए दोस्त बनाता रहता हूँ। इस तरह एक लड़की थी अनुष्का, जो कॉलेज में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ गई थी, लेकिन वो थी भी बहुत ज़्यादा अमीर, शायद इसीलिए मुझे पसंद आई थी। अगर मैं उससे शादी कर लूँ तो वो अपने घर में इकलौती लड़की है, आधे पैसे मुझे भी मिल जाएंगे। ये लालच के कारण मैं उससे दोस्ती करना चाहता था और दो महीने लगे उसे पटाने में। अंत में उसे पटा ही लिया, लेकिन पटाने के साथ ही उसे सच भी बता दिया कि तुझे इसीलिए पसंद कर रहा था क्योंकि तू पैसे वाली है। शायद मैं गरीबी में इतने बुरे दिन देख चुका हूं कि अब और कोई दिखता ही नहीं, बस पैसे ही दिखते हैं। और मेरी सच्चाई को जानने के बाद दो दिनों तक मुझसे गुस्सा रही थी, फिर मेरे पास दोबारा आ गई थी।
हम में प्यार बढ़ने लगा था और धीरे धीरे मुझे जैसे पैसों से लगाव तो हो चुका था, लेकिन पैसों से ज़्यादा लगाव अनुष्का से था। अब आपको लग रहा होगा कि मैंने एक अमीर गर्लफ्रेंड बना ली है, उससे पैसे मांगूंगा, लेकिन मैंने ऐसा एक बार भी नहीं किया, बल्कि मैं उसे पार्टी दिया करता था। इसको इस तरह से समझाता हूँ, वो बहुत खूबसूरत थी, बहुत अमीर थी, उसके दोस्त भी अमीर थे, रिश्तेदार भी अमीर थे, जितने भी रिश्तेदार दोस्त सब मैंने भी दोस्त बना लिए। उसके बाद मैंने नेटवर्क मार्केटिंग में उन्हें भी जोड़ा, उससे मेरी कमाई होने लगी। अब अमीरों को महंगी चीज़ें बेचकर उनसे जो मार्जिन मिलता उससे मैं भी अमीर होता जा रहा था, लेकिन मैं उससे एक रुपया तक नहीं लिया करता था, उसे पार्टी दिया करता था। वो रोया करती थी कि मैं ये पैसे कहाँ से लाता हूँ, मैं तो गरीब हूँ, लेकिन उसे कभी बताया नहीं। उसकी अमीरी का फ़ायदा मैं सीधे सीधे नहीं उठा रहा था, बल्कि उसके रिश्तेदारों से, दोस्तों से फ़ायदा उठा रहा था। उसके बाद उसे भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार हो गया था। मेरे दिमाग का इस्तेमाल वो भी करना चाहती थी और उसने कहा, अगर तुम मेरे पिता को मना लो हम दोनों शादी कर सकते हैं। मैंने कहा, वो तो बहुत ज़्यादा आसान है। उसने कहा, आसान नहीं है, मेरे पिता जितने अकड़ू हैं हमें शादी करने नहीं देंगे, वो तो मानेंगे ही नहीं। और मैंने उसे ऐसा आइडिया दिया, उसका बाप बड़ी आसानी से मान गया। मैंने अनुष्का को कहा, अपने पिता से जाकर कहो कि मैं एक लेस्बियन हूँ, मुझे लड़कियां पसंद हैं, और दो महीने तक उससे कहते रहो, अपने पिता से कहते रहो कि मैं लेस्बियन हूँ, किसी लड़की से ही शादी करूँगी। दो महीने तक वो घर में झगड़ा करती रही और कहती रही, मुझे लड़कियां पसंद हैं, मैं लड़की से ही शादी करूंगी। घर में मातम का माहौल था। और दो महीने बाद वो मेरे साथ घूमने लगी, घर वालों के सामने सबको दिखाते हुए। उसके पिता बहुत ज़्यादा खुश थे। उन्होंने मुझसे बात की और मैंने उसके पिता को कहा, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसे पहले लड़कियां पसंद थी, लेकिन इसे मुझ में कुछ ऐसा दिखा कि ये मुझसे प्यार करने लगी। उसके पिता ने पूछा था, कहीं मैं अंदर से लड़की तो नहीं? मैंने कहा, नहीं नहीं, मैं लड़का ही हूँ, बस मैंने ऐसा प्यार दिखाया कि इसे मुझसे प्यार हो गया। अब ये लड़कों को पसंद करती है, लेकिन मुझसे ऐसा प्यार करती है कि अगर इसने मुझे छोड़ा फिर से किसी लड़की से ही शादी करेगी। उसके पिता मान गए और उसके पिता मुझसे शादी करने को बहुत ज़्यादा खुशी से माने थे, तंग होकर नहीं माने थे। हमारी शादी की तारीख फिक्स कर दी गई थी, छः महीने बाद की, और मैं अब एक छोटा मोटा काम भी करना चाहता था ताकि शादी से पहले अच्छे से सेट हो पाऊँ। मैं कई सारे प्रोडक्ट्स ऑनलाइन बेचा करता था, दिमाग का इस्तेमाल किया करता था। मैं मोटिवेशनल स्पीकर भी बन गया था, आसपास के कॉलेज में मोटिवेशनल कोट्स बताया करता था, स्पीच दिया करता था, उससे भी पैसे कमाने लगा था।
और अनुष्का मुझे अपने साथ महंगी महंगी जगहों पर घूमने के लिए ले जाती थी। उसे एंटीक चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद थी और एक बार वो मुझे केरल के एक ऐसे ही एंटीक स्टोर में लेकर गई। उसने कहा, यहाँ पर प्राचीन चीज़ें पड़ी हैं और कहते हैं एक से बढ़कर एक शापित चीज़ें हैं। मैं थोड़ा सा घबराया था और मैंने उससे कहा था, हम शापित चीज़ों के ऐसे म्यूज़ियम में क्यों आए हैं? उसने कहा, तुम कहा करते थे ना भूत प्रेत नहीं होते, इसीलिए मैं तुम्हें दिखाने के लिए लेकर आई हूँ। यहाँ जो भी चीज़ है वो सब भूतिया है, यहाँ शायद हमें भूत भी देखने को मिल जाए। अब मैं उसके सामने डरपोक बनना नहीं चाहता था, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता था हमारे प्यार को किसी की नज़र लग जाए। उसे एक ऐसी डिब्बी पसंद आई जिसके ऊपर लिखा था, इसमें एक शापित जिन रहता है, ऐसा जिन जो आपके प्यार को तोड़ देता है। इसके बाद उसने उसी डिब्बी को खरीदा और कहा, कोई जिन, कोई प्रेत हमारे प्यार को नहीं तोड़ सकता, चाहे जो हो जाए, हम इस चीज़ को भी गलत साबित कर देंगे। मैं भूतों पर यकीन नहीं करता, जिन पर यकीन नहीं करता, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि हमारे प्यार पर कोई खतरा आए। उस डिब्बी को खरीदकर जब हम उस होटल में पहुंचे थे, उसे बहुत शौक था उस डिब्बी को खोलने का, लेकिन मैं उसे कहे जा रहा था इसे खोलना नहीं चाहिए। मेरी आंखों के सामने उसने उस डिब्बी को खोला था। जैसे ही उस डिब्बी को खोला, उसके अंदर से एक काले रंग का धुआं निकला। उसके बाद वो धुआं ज़मीन पर बैठ गया। कुछ नहीं हुआ वहां पर, लेकिन मुझे लग रहा था कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। वहां कुछ नहीं हुआ। दो दिन हमने वहां पर बिताए। उसके बाद हम वापस आ गए। जब वापस आए थे, मुझे अनुष्का के स्वभाव में फ़र्क लग रहा था। रात के वक्त उसका माथा काला काला सा हो जाता था, जैसे उस पर कोई चीज़ हावी हो जाती हो। जब हम वापस आ गए थे अगले दिन मैं अनुष्का से मिलना चाहता था। उसका फ़ोन ट्राई किए जा रहा था, उसने फ़ोन उठाया ही नहीं, इसीलिए मैं उसके घर पहुंच गया। घर पर उसके माता पिता मौजूद नहीं थे। नौकरों से पूछा तो उन्होंने कहा कि अनुष्का की सेहत खराब हो गई थी तो उसे अस्पताल ले जाया गया। मैं घबरा गया। जैसे ही मैं अस्पताल पहुंचा, वहां जाकर देखा अनुष्का की सेहत सच में काफ़ी खराब थी। रात को जैसे वो सोई, उसके बाद उसे कोई दौरा पड़ा और वो उठ नहीं रही थी, जैसे कोमा में चली गई हो। ये देखकर मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। अनुष्का की माँ ने मुझे गले से लगाया, अनुष्का के पिता ने मुझे गले से लगाया, लेकिन मेरी सांस रुकी जा रही थी। फिर अनुष्का के पिता मुझे समझा रहे थे कि पता नहीं क्या हुआ इसे, कोई नशीली दवाई तो नहीं खा ली। डॉक्टर कह रहे हैं इसके गले में कुछ गया है जिस कारण ये सही से सांस नहीं ले पा रही और इसके बाद इसका दिमाग भी सही से काम नहीं कर रहा। ये कोमा में है, शायद कभी भी उठ जाए, लेकिन हो सकता है यह बहुत लंबे समय तक कोमा में रहे। इसकी जान को खतरा महसूस हो रहा है।
मेरी आंखें फट गई थी, खुली की खुली। मैं शायद जानता था ये कैसे हुआ है। वो डिब्बी, मैंने उसके पिता को कहा था, अनुष्का का सारा सामान कहाँ है, मुझे वो देखना होगा, मुझे वो देखना होगा, मैं मैं वो डिब्बी चाहता हूँ, मैं वो डिब्बी चाहता हूँ। वो गुस्सा कर रहे थे। उन्होंने कहा, कहीं तुमने कोई नशीली चीज़ तो नहीं खिलाई मेरी बेटी को, तुमने उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश तो नहीं की। मैंने कहा, मैंने ऐसा नहीं किया। उसके पिता मुझसे लड़ रहे थे, लेकिन मुझे वो डिब्बी चाहिए थी। उसके अंदर वो जो राख थी धुआं बनकर निकली थी, उसके कारण हुआ है जो हुआ है। हमारे प्यार को सच में नज़र लग गई। अब मुझे वो डिब्बी चाहिए। उसके पिता घर में आने नहीं देना चाहते थे, लेकिन मैं पीछे से घर पहुंचा और जैसे ही अनुष्का के कमरे में गया, नौकर रोक रहे थे, लेकिन मैंने वो बैग उठा लिया जिसके अंदर डिब्बी थी। वो बैग को लेकर मैं अपने घर पहुंचा और घर आकर जैसे ही मैंने डिब्बी खोली, अंदर से धुआं निकला जो ज़मीन पर बैठ गया। उसके बाद कुछ नज़र नहीं आ रहा था, चारों तरफ जैसे धुआं ही धुआं हो गया हो। मुझे महसूस हुआ कि मैं शायद बेहोश हो गया हूं या ये सपना है। सब कुछ धुंधला नजर आ रहा। उसके बाद कभी मैं किसी जगह पहुंच जाता, कभी पर्वतों पर तो कभी किसी ब्रिज पर। ये सपना ही है, सच में ऐसा थोड़े ना हो सकता है। उसके बाद धुएं का बना हुआ एक जीव नजर आया, बिल्कुल इंसान जैसा था, लेकिन धुएं का बना हुआ। और उसने मुझसे कहा था, <laughs> मैं प्यार को छीन लेता हूं, तुम्हारे प्यार को भी छीन लिया। अब तुम मुझ पर यकीन नहीं करते थे, मैंने यकीन दिलवा दिया। मैंने हाथ जोड़े और उससे कहा, मैं हाथ जोड़ता हूं, तुमसे माफी मांगता हूं, तुम पर यकीन हो गया, तुम सबसे महान जिन हो, तुमसे आगे कोई हो ही नहीं सकता। अब मुझे मेरा प्यार वापस दे दो। फिर वो जिन कुछ समय तक सोचने लगा और कहने लगा था, मेरा काम ही प्यार को दूर करना है और मैंने वो काम कर दिया। मैं हमेशा से ऐसा ही करता आया हूं। मैं बहुत बुरी हालत में पहुंच चुका था क्योंकि उसकी बातें ऐसी थी। वो मान नहीं रहा था। वो कह रहा था कि अनुष्का वापस नहीं आ सकती। वो रूह को ले जाता है और एक ऐसी जगह कैद कर देता है, तब तक कैद किए रहता है जब तक प्यार बिछड़ ना जाए। समय बहुत लंबा होता है और शायद मैं तब तक उससे दूर हो जाऊंगा। मैंने उसे जिन्न से कहा था, चाहे तुम मेरे मरने तक इंतज़ार करो, लेकिन मैं हमेशा उससे प्यार करता रहूंगा। भले ही प्यार करने का तरीका मेरा अलग था, मैं पैसों के लिए उसके करीब आया था, लेकिन अब उससे सच्चा प्यार करता हूँ। मैं उसके सिवा नहीं रह सकता। वो जिन्न कहने लगा, प्यार सच्चा हो या झूठा हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं प्यार को अलग करता हूँ, ये मेरा काम है। तुम उसे पाना चाहते हो तो तुम अपना काम करो। मैंने उससे पूछा, मुझे क्या काम करना होगा?
उसने कहा, मैंने उसकी रूह को जहां कैद किया है, तुम उसकी रूह को छुड़ा सकते हो, लेकिन वो रूह तुम्हारी दुनिया में कैद नहीं है, वो हमारी दुनिया में कैद है। मुर्दों की दूसरी दुनिया जहां प्रेत आत्माएं, भूत पिशाच रहते हैं, क्या तुम जा पाओगे वहां पर? मैंने कहा, हाँ मैं जा पाऊंगा। उसने कहा, <laughs> सिर्फ जाना ही नहीं है, रूह को आज़ाद करवा के लेकर आना है और एक ऐसे पिंजरे में रखा है जिसकी सुरक्षा के लिए कुछ लोग होते हैं, उनसे मुकाबला करना होगा। मैंने कहा, मैं मुकाबला करने को तैयार हूँ। उसने अब उस धुएं से एक पर्ची मेरे हाथ में थमा दी। जैसे ही मैंने वो पर्ची पकड़ी, मेरे हाथ में कुछ लिखा जा चुका था। मैं उसे पढ़ने की कोशिश करता रहा, लेकिन पढ़ नहीं पा रहा था। जैसे कि सपने में होता है, आप अक्षरों को पढ़ नहीं पाते। आंखों के सामने धुंधलापन आना शुरू हो गया और अचानक मैं अपने बेड से उठा। जैसे मैं बेहोश हो गया था और बेहोशी की हालत में वो सब हुआ। किसी को बताता तो वो कहता ये तो सपना होगा, लेकिन मेरे हाथ में कुछ लिखा हुआ था राख से। ये विजयगढ़ का किला था। अमावस की रात बारह बजे मुझे उस किले में जाना होगा और वहां से अनुष्का की रूह को आज़ाद करवा के लेके आना होगा। मैं तैयार था। मुझे लगा वहां जाकर अनुष्का की रूह को आज़ाद कर दूंगा और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, लेकिन मैं तभी वो बातें भी याद कर पाया। सुरक्षा में कुछ लोग होंगे, कौन हो सकते हैं? अगर दूसरी दुनिया है तो भूत प्रेत ही होंगे। भूतों से कैसे छुटकारा पा पाऊंगा? मैं अब ऐसे लोगों को ढूंढने लगा था जो भूतों का निवारण करते हैं, ऐसे तांत्रिक बाबा। मैं उनसे हर चीज़ नोट करवाए जा रहा था। उन्हें कुछ पैसे देता और पूछता, भूत से निवारण कैसे होता है, भूत से कैसे बचना है, किसी की रूह को आज़ाद कैसे करवाना है। भूतों के बारे में तो वो बता पा रहे थे, लेकिन रूह को कैद किया है, उनकी हंसी निकल जाती। मैं कई जगह पर गया जहां से जैसी जानकारी ढूंढी जा सकती थी, जिनकी जानकारी के लिए मज़ार पर जाना पड़ा, तांत्रिक के पास भूत पिशाच की जानकारी लेने के लिए जाना पड़ा। मैं भटकता रहा लगभग सात दिनों तक और नौवें दिन मुझे वहां पर जाना था। ये अमावस की रात थी, मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकता, कहीं कुछ गलत हो गया उससे पहले मुझे रूह को आज़ाद करना होगा। सारी की सारी जानकारी, हर तरकीब सोच समझ मैंने अपना ली थी। पता कर लिया था कितने तरह के भूत प्रेत होते हैं, उनकी शक्तियां क्या होती हैं, उन्हें रोका कैसे जा सकता है। और मैं विजयगढ़ में पहुंच गया था। विजयगढ़ के किले में मुझे कल रात बारह बजे जाना था, लेकिन उस इलाके में पहुंचकर एक और नई चीज़ का पता चला।
विजयगढ़ के किले को भूतिया किला कहा जाता है। यहाँ पर रात को लोगों को भूत नजर आते हैं, इसका अंदाज़ा मैंने लगाया था, लेकिन उस इलाके के कई लोगों ने मुझे बताया इस किले को पिछले 20 सालों से बंद किया गया है। पहले इसे पागल खाना बना दिया गया था। 10 सालों तक यहाँ पागल रखे गए, कई पागल मारे गए थे भूतों के हाथों से। उसके बाद यहाँ अजीब सी चीज़ें होने लगी। सिर्फ भूतिया घटनाएं नहीं होती, वो पागल लोगों की आत्माएं भी नज़र आती हैं। मैंने कहा पागलों की प्रेत आत्मा? मैंने जितनी जानकारी ली थी उसमें प्रेत आत्माओं को बातों में फंसाना होता है। बातों में फंसाने के बाद आप उन्हें आज़ाद करवा सकते हैं। और अलग-अलग धर्मों की जानकारी भी मुझे लेनी पड़ी, क्योंकि जो भारत के हिंदी वाले भूत थे उन्हें हनुमान चालीसा से भगाया जा सकता है, लेकिन अगर किसी और देश में जाएं, यानी कि कोई अंग्रेज़ भूत हो, तो उन्हें आप बाइबल की लाइन से भगा सकते हैं। मैंने सब कुछ याद कर लिया था, क्योंकि मेरा ये मानना था मेरा मुकाबला किससे हो जाए मुझे तो पता तक नहीं चलेगा। मैं एक पूरा दिन जानकारी इकट्ठी करता रहा उस इलाके में वहाँ क्या-क्या देखने को मिलता है। और कई लोगों का कहना था वहाँ लोगों पर हमले हुए, पिशाच नजर आए और रात को कुछ ना कुछ वहाँ होता है जब पूरी तरह से अंधेरा हो जाता है। कई लोग वहाँ भटक कर गए थे और एक ऐसी जगह पर फंस गए जहाँ से निकल नहीं पाए। कुछ लोग पागल हो गए थे। मुझे डर बहुत ज़्यादा लग रहा था। अनुष्का की रूह को आज़ाद करवाना है, लेकिन इसी के साथ जिंदा भी बचना है। हमारा प्यार तो अधूरा रह जाएगा अगर मैंने उसकी रूह को आज़ाद करवा दिया और मैं मारा गया। इसीलिए डर बहुत ज़्यादा था। अगला दिन आ चुका था। मैं वो सारा सामान इकट्ठा करने लगा। बड़ा बैग भर दिया था मैंने। हर तरह की चीज़, नींबू, मिर्ची, सिंदूर, मंगलसूत्र, हर चीज़ थी मेरे पास। कहाँ कहाँ से इकट्ठी नहीं की मैंने। मुझे पता है कुछ बाबा झूठे होंगे, कुछ ने बनावटी बातें की होंगी, लेकिन मैं हर किसी पर यकीन नहीं कर सकता था। जिसने जो बताया वो चीज़ मैं ले आया। अंधेरा होने तक मेरी टांगें कांप रही थी। मुझे उस किले में जाना था जहां जाने से उस इलाके तक के लोग डरते थे। कई वैज्ञानिक यहां पर आए और वो पागलों जैसी हरकतें करके यहां से भाग गए। मुझे किसी की रूह को वहां से आज़ाद करवाना था। जैसे ही बारह बजने वाले थे मैं चल पड़ा उस तरफ। भगवान का नाम लिया कि मेरे प्यार को सच्चा साबित कर देना, ऐसा ना हो कि मैं झूठा साबित हो जाऊं। भले ही इस प्यार की शुरुआत लालच से हुई थी, मैंने उसके पैसे देखे थे, लेकिन बाद में सच्चा प्यार हो गया और मैंने कभी उसके एक रुपए तक को हाथ नहीं लगाया। अब मैं क्या करूं, कैसे प्यार साबित करूं? शायद दूसरी दुनिया में प्रेतों से मुकाबला करने के बाद ये मेरी कहानी का आगाज होने वाला था। शायद यहां तक आपको इंटरवल तक का एहसास हो गया होगा, आधी कहानी, और इसके बाद बाकी आधी कहानी में क्या होता है आइए जानते हैं। जब बारह बजे मैं उस किले के दरवाजे पर था, अंदर से आवाजें आ रही थी जैसे कुछ लोग गाना गा रहे हों। प्रेत आत्माएं आपको बहकाने के लिए ऐसी ऐसी चीजें करती हैं कि आप डर कर भाग जाएं, और शायद वो मुझे भी भगाना चाहते थे। लेकिन हमेशा बड़े बड़े किलों में लड़कियों की आवाज़ें होती हैं या भारी आवाज़ें मर्द की होती हैं, डराने वाली। यहाँ पर वो वाला गाना नहीं चल रहा था जो मंजुलिका ने गाया था, जो सबको पता है। यहाँ पर एक ऐसा गाना चल रहा था जिस पर मुझे यकीन नहीं था, इंकी पिंकी पोंकी। मैं ये गाना कई रील्स में सुन चुका था, लेकिन इस किले में ये गाना क्यों चल रहा है समझ में नहीं आ रहा था। जैसे ही किले के दरवाजे को मैं पार करने वाला था, एक तरफ से भारी आवाज आई, तुम कौन हो? तुम्हें तो यहाँ बुलाया नहीं गया। तुम जानते हो जब तुम अंदर आ जाओगे उसके बाद बाहर जाने का रास्ता नहीं मिलेगा। घबराकर मैंने पैर पीछे हटा लिया तो चारों तरफ से हंसने की आवाज़ें आने लगी और फिर से ऊंची आवाज़ में वो गाना चलना शुरू हो गया, इंकी पिंकी पोंकी। फिर मुझे अपने प्यार की याद आई और मुझे लगा पैर तो आगे बढ़ाना होगा। फिर से एक तरफ से आवाज़ आई, ये सिर्फ इस किले का दरवाज़ा नहीं है, दूसरी दुनिया का दरवाज़ा है। अमावस की रात बारह बजे के बाद अंदर आओगे, बाहर जाने का रास्ता नहीं मिलेगा। मैंने कदम आगे बढ़ा दिया। जैसे ही मैंने कदम आगे बढ़ाया, उस दरवाजे के आगे ये साधारण किला नहीं रहा, जैसे पुरानी ईंटों का किला था, लगभग जर्जर हो चुका था। अब ये चमकदार नया किला सा बन गया था, जैसे पलक झपकते ही मैं पुराने जमाने में पहुंच गया। और एक तरफ एक जैसे दरबान खड़ा था, भयानक प्रेत आत्मा, लेकिन उसने कवच पहना हुआ, हाथ में भाला पकड़ा हुआ और मेरी गर्दन की तरफ भाला करके कहने लगा, अब तुम आ ही गए हो तो जाने का रास्ता नहीं मिलने वाला। यहाँ आने का रास्ता होता है, जाने का रास्ता नहीं होता। बताओ यहाँ क्यों आए हो? मरने से पहले आखिरी बार सुनना चाहूंगा, फिर तुम्हें यहीं पर काम पर रख लूंगा। मरने के बाद शरीर की जरूरत नहीं, बाहर फेंक देंगे, लेकिन आत्मा यहाँ काम पर रखी जाती है। मैंने कहा, मैं मैं काम पर लगने के लिए नहीं आया, मैं रूह को आज़ाद करवाने आया हूँ। उसने कहा, अच्छा अच्छा, रूह को आज़ाद करवाने आए हो, यानी किसी को अंदर कैद किया गया है, उसे छुड़ाने के लिए आए हो। फिर उसने कहा कि मैं तो तुम्हें आगे जाने नहीं दे सकता। आगे जाने के लिए ये मेरे हाथ में जो भाला है ना, मैं तुम्हारी छाती के आर पार कर दूंगा, उसके बाद तुम आगे जा सकते हो। ये एंट्री टिकट है। मैंने कहा, नहीं नहीं नहीं, भाला मेरी छाती के आर पार मत करना, इससे तो कोई फायदा नहीं होगा, मैं मर जाऊंगा, आगे नहीं जा पाऊंगा।
वो सर खुजाने लगा और कहने लगा, ये एंट्री टिकट ऐसे ही मिलेगी, बाला छाती के आर पार होता है, तुम अंदर जा सकते हो। मैं घबरा गया था, अब आगे जाने के लिए मुझे क्या करना होगा। मैं उसे रोकने के लिए जैसे ही अपने उस बैग से सामान निकाल रहा था, उसने अपने दूसरे हाथ में भी भाला पकड़ लिया और कहा, यहाँ तुम गुलाम की तरह हो, कुछ भी करना है उसके लिए इजाज़त लेनी होगी। मैंने कहा, मैं बैग से सामान निकाल लूँ? मैं उसे फंसा रहा था, भूत भगाने वाली कोई ना कोई चीज़ मैं निकालता, उसे यहाँ से भगा देता। लेकिन उसने कहा, चीज़ निकालने के लिए एक भाला छाती से आर पार करवाना होगा, फिर चीज़ निकाल लेना। एक बार और भाला छाती के आर पार करूंगा, फिर तुम आगे जा सकते हो। मैंने कहा, कोई कोई और रास्ता नहीं बिना छाती के आर पार करवाए भाले को? उसने कहा, नहीं, एक ही रास्ता है, आगे जाने के लिए भाला आर पार करवाना ही होगा। मैं अब रोने लगा था, गिड़गिड़ाने लगा था, मुझे छोड़ दो, मुझे आगे जाने दो। लेकिन वो सख्त था और कह रहा था, भाला छाती के आर पार होगा तब तुम आगे जा सकते हो, पीछे भी नहीं जा सकते, पीछे जाने के लिए भी इजाज़त लेनी होगी, भाला छाती के आर पार करवाना ही होगा। यहाँ से आगे पीछे जाने का एक ही रास्ता, कुछ भी करने का एक ही रास्ता, भाला छाती के आर पार। मैं रोता गया, रोता गया। मुझे लग रहा था मेरी ज़िंदगी का अंत यहीं पर होगा, मेरा दिमाग किसी काम का नहीं। अब किसी भूत से ऐसा सामना हो जाए तो आप क्या करेंगे? लेकिन जैसे ही मैं उसके पांव पकड़ रहा था, पीछे से एक वैसा ही और दरबान आया, उसके पास भी भाला था। उसने वो भाला घुमाकर उस भूत के सर पर मारा और कहा, इतना समय बर्बाद क्यों कर रहे हो? इतने में भाला मार सकते थे ना, और तुम भी बेवकूफ़ों की तरह रोए क्यों जा रहे हो? भाला छाती के आर पार करने को कहा है, तुम्हें मारने को नहीं कहा। हम भूत हैं, हमारे भाले भी भूतियां हैं, अब तुम्हारे आर पार हो जाएंगे, तुम्हें महसूस तक नहीं होगा। उसने घुमाकर भाला मेरी छाती के आर पार कर दिया। भाला भूतिया था जैसे वो भूतिया, मुझे छुआ तक नहीं, धुएं की तरह आर पार हो गया। और फिर कहने लगा, अब भागो यहाँ से, आगे निकलो, कुछ नहीं हुआ, बेवजह परेशान करके रखा है, इतने समय से शोर किया हुआ है, मुझे गाने भी नहीं देते। मैं खड़ा हुआ, मुझे दर्द तक नहीं हुआ था। मैं अब उस किले के अंदर चला गया। आंसू पहुंचे थे मैंने और मुझे लग रहा था मैं तो बेवकूफ़ था, बेवजह ही रोए जा रहा था। अंदर आने का रास्ता तो थोड़ा आसान ही था, वो भूतिया चीज़ को आर पार ही तो करवाना था। जैसे ही उन दरबानों के पास से गुजर कर मैं आगे पहुंचा, ये बड़ा किला था, अंदर बड़ा गार्डन बना हुआ, एक जगह आग जला रखी थी और सीधा आगे निकल कर जाने का रास्ता वही था। मुझे आगे वाले दरवाजे तक जाना था ताकि किले के अंदरूनी इलाके तक मैं पहुंच पाता। लेकिन वो आग एक जैसे औरत ने जला रखी थी। खौफनाक डरावनी औरत जिसने अपनी गर्दन पर फंदा लटकाया हुआ था और फंदे के दूसरी तरफ पेड़ से बंधा हुआ वो रस्सी का हिस्सा। उसने जैसे फांसी लगाई थी, लेकिन रस्सी काफी ज्यादा ढीली, और मुझे देखते ही वो जैसे चीखने चिल्लाने लगी थी। उसकी चीख की आवाज़ें, उसकी चिल्लाने की आवाज़ें पूरे किले में फैल चुकी थी। मैं थर थर कांपने लगा। मैं वहां से भागना चाहता था, लेकिन आगे जाने का एक ही रास्ता था, उसके पास से ही गुजरना पड़ता। मैं धीरे धीरे आगे बढ़ता गया और उसने चिल्लाना बंद कर दिया। वो जो गाने की आवाज़ें चारों तरफ गूंज रही थी ना, वो उसकी आवाज़ थी। इंकी पिंकी पोंकी, आजा मेरे डोंकी, डोंकी डाए पोंकी आए, इंकी पिंकी पोंकी। मुझे यह गाना सुना सुना सा लग रहा था, लेकिन मैं उससे बात नहीं करना चाहता था। मैंने नजरें नीचे की तरफ की, वहां से गुजरकर आगे निकलने लगा और उसने मेरा रास्ता रोक लिया। तुम्हें आगे बढ़ने के लिए मुझसे सौदा करना होगा। मैंने जब नजरें उठाईं, वो एक भयानक chudail थी। मैंने कांपती हुई आवाज में कहा, सौदा? कौन सा सौदा? उसने कहा, तुम्हें मुझे जान देनी होगी, बदले में तुम्हें आगे जाने का रास्ता मिलेगा, मुझे जान देनी होगी। मैंने कहा, मैं जान नहीं दे सकता। ये शब्दों का हेरफेर नहीं था, वो सीधे सीधे मेरी जान मांग रही थी। और मैंने कहा, मैं मैं मर गया तो आगे कैसे जा पाऊंगा? उसने कहा, तुम्हें जान तो देनी होगी। बहुत इंतजार किया, कब से पाना चाहती हूं, मैं अकेली हूं, मुझे जान चाहिए। मैं फिर पीछे की तरफ भागा। उसके गले में वो फांसी का फंदा था, वो मेरे करीब नहीं आ पाई, लेकिन उसने वो रास्ता रोक रखा था आगे जाने वाला। मुझे अब सोचना था आगे कैसे बढ़ूं। ये पता चल गया वो chudail है, उसके पांव उल्टे थे। मैंने अपने बैग से अब chudail वाला वो सामान ढूंढना शुरू कर दिया जिससे chudail को हराया जा सकता है। लाल रंग का कपड़ा मुझे सर पर बांधना होगा, chudail से बात करनी होगी, ये मैंने डायरी में नोट किया हुआ था। chudail की जो आखिरी इच्छा है वो पूरी करनी पड़ती है, फिर chudail को आज़ाद किया जा सकता है। बिना इच्छा पूरी किए आप chudail को आज़ाद नहीं कर सकते। और मैं वहीं पर बैठ गया। मैं जान नहीं दे सकता, chudail की आखिरी इच्छा मेरी जान है। मैं फिर से chudail के पास गया और कहने लगा, तुम्हारी आखिरी इच्छा बताओ, तुम्हारी आखिरी इच्छा। उसने कहा, मुझे जान चाहिए, मुझे जान चाहिए, चाहे जो कर लो, जान लिए बिना तुम्हें आगे जाने नहीं दूंगी।
दाईं तरफ से भागकर पार करने की कोशिश की। हर बार वो सामने आ जाती और बड़े बड़े नाखून निकाल कर कहती, यहाँ से जाने की कोशिश की, नोच नोच कर मार डालूंगी, तुम्हें आगे जाना है तो जान देनी होगी। मैं अब रोने लगा था। मैं नहीं दे सकता, मैं नहीं दे सकता, मुझे जाने दो, मुझे अपना प्यार पाना है। मेरे प्यार की बात सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो बैठ गई। मुझे लगा फंस गई। मैं उसे अपने प्यार के किस्से बताने लगा, कैसे मैं अनुष्का को पटा पाया था, कैसे हमारा प्यार परवान चढ़ा था। वो रोने लगी और कहने लगी, तुम्हारा प्यार सच्चा है, लेकिन तुम्हारे प्यार के कारण मेरे भी अरमान जाग गए। अब मैं बिना जान लिए तुम्हें जाने नहीं दे सकती। जान दो मुझे, जान दो। वो चीखने लगी थी, जान दो मुझे, जान दो, जान दो मुझे, जान दो। और मैं भी रो रो कर कह रहा था, जान दो मुझे, जान दो, यहां से आगे जान दो। मायूस होकर मैं पीछे आ गया ताकि सोचने का समय मिले। मैं जैसे वहां पर फंसा हुआ था। चांद इतने समय से उसी जगह पर रुका हुआ था जैसे समय भी रुक गया हो। शायद यहां समय रुक जाता है, इसीलिए मैं अब अच्छी तरह से सोच सकता था। मैंने देखना शुरू कर दिया आगे जाने का कोई और रास्ता। एक तरफ दीवार पर दरवाज़ा लगा था, आधा खुला था और अंदर से आ रही थी घुंघरुओं की आवाज़ें। मुझे लगा यहाँ से निकलने का और रास्ता भी होगा। ये chudail जान लिए बिना आगे जाने नहीं देगी और मैं आगे आसानी से जा सकता हूँ इस रास्ते से। भागा मैंने जैसे ही दरवाजे को खोला, अंदर एक भयानक प्रेतनी थी, लेकिन बिना कपड़ों के। शायद जैसे वो प्रेतनी कपड़े बदल रही हो। मुझे देखते ही वो गुस्से में कहने लगी, हाय दैया, अब हम कपड़े भी नहीं बदल सकती। मैंने अपनी आंखें बंद की और एक तरफ घुमा ली। ये भूतिया किला है, एक गलती और मैं यहाँ मारा जाऊंगा। मैंने माफ़ी मांगनी शुरू कर दी और पीछे से उसने कहा, हाय दैया, कोई बात नहीं, वैसे भी मैं मरी जब बिना कपड़ों की थी तो बिना कपड़ों की ही रहूंगी ना, बस तुम इधर देखना मत, हमेशा मैं कपड़े बदलती रहती हूँ, पूरे कपड़े कभी पहन ही नहीं पाती। फिर मैं इधर उधर झांकने लगा। वो आगे जाने का कोई रास्ता नहीं था, एक कमरा था। मैं फिर से मायूस हो गया और रोने लगा। वो मुझे रोता हुआ देख कहने लगी थी, क्या हुआ, तुम्हें कोई मदद चाहिए? मैं मदद करने को तैयार हूँ। कोई मदद मांगी और मैं उसकी मदद ना करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। मैं रोते रोते कह रहा, तुम मेरी क्या मदद करोगी? वो chudail मुझसे जान मांग रही है और मैं जान उसे कैसे दूं? उसने कहा, वो तो सबसे आसान काम है, आगे जाने का रास्ता इससे आसान तुम्हें क्या मिलेगा? मैंने कहा, मैं जान नहीं दे सकता, मैं मारा गया तो अपना प्यार कैसे पाऊंगा? उसने कहा, वो तुम्हारी जान नहीं मांग रही है, वो रुखसाना जान मांग रही है। मेरा नाम रुखसाना जान है। वो तुमसे इशारों में कह रही है, जान दो, जान दो, यानी कि मैं, मुझे उठाकर उसके पास ले जाओ, फिर वो तुम्हें आगे जाने देगी।
मैं मुस्कुराया, और क्या ये सच साबित हो सकता है? उसने अब अपने ऊपर एक कंबल सा लपेट लिया, क्योंकि वो बिना कपड़ों की थी, वो कपड़े पहन नहीं पाती थी। कंबल समेत उसे उठाकर मैं उस chudail के पास लेकर गया और कहा, ये लो रुखसाना जान ले लो, जान ले लो। और उसने खुशी खुशी कहा, तुम आगे जा सकते हो, मुझे तुमने जान दी है, अब तुम आगे जा सकते हो। रुखसाना जान को वो आगे वाले बेंच पर बिठा दिया और उस chudail ने मुझे आगे जाने दिया। इस तरह उस chudail का मुकाबला भी कर पाया था। और मुझे ऐसे हालात में निकलने की आदत नहीं है जहां मुझे सर के बाल तक खींचने की ज़रूरत पड़ गई। मैंने भूतों की जितनी कहानियां सुनी थी, ऐसी हरकतें नहीं करते भूत। या तो आपको मार डालते हैं या डराते हैं, भगाते हैं। यहाँ ये कैसी कैसी हरकतें कर रहे हैं। भाले वाला दरबान, रुखसाना जान को मांगने वाली chudail, आगे मुझे किसका सामना करना होगा, मैं समझ भी पाऊंगा या नहीं। आगे वाले मैं दरवाजे तक पहुंच गया था और आगे वाले दरवाजे पर एक पिशाच था। वो पिशाच के बड़े बड़े दांत, वो बारह फुट का था और घूर रहा मुझे। मेरी टांगें कांपने लगी थी। इससे भयानक चीज़ मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी और मुझे ये पता नहीं था ये मुझसे जान मांगेगा या और क्या मांगेगा, कहीं मुझे मार ही तो नहीं देगा बिना पूछे। मैं अब वहाँ से आगे निकलना चाहता था और दरवाजे के आगे उसने हाथ कर दिया। ओ भाई, कहाँ जा रहे हो? एक तो तुम जिंदा लगते हो, मरे हुए दुनिया में तुम आ गए हो और आगे बढ़े जा रहे हो, बढ़े जा रहे हो। कोई पूछना वूछना है या नहीं? मैं उसकी तरफ देखने लगा अपनी गर्दन उठाकर और मैंने उससे कहा, मुझे अनुष्का के पास जाना है, उसकी रूह यहाँ पर कैद है। तब उस पिशाच ने कहा, अच्छा वो लड़की जो जिंदा है उसकी रूह यहाँ पर कैद करवाई गई है वो कमीने जिन्न की तरफ से। वो हर बार किसी ना किसी को यहाँ कैद करवा के चला जाता है, बेचारे पीछे मारे जाते हैं, तो वो लड़की भी बेचारी मारी जाएगी। तुम उसे बचाने के लिए आए हो, अच्छा है अच्छा है, दोनों यहीं पर प्यार के साथ हनीमून मनाना, तुम भी यहीं पर मारे जाओगे, निकलना बहुत मुश्किल है। मैंने कहा, मुझे आगे जाने दो, मुझे उसे बचाना है। उस पिशाच ने कहा, बचाने के लिए मुझसे आगे बढ़ना होगा। मुझे पहेलियां पसंद है, पहेलियां, कहानियां, और कहानियों से जो शिक्षा मिलती है ना वो अच्छी होनी चाहिए। मैं तुम्हें कहानी सुनाऊंगा, मुझे बताना है शिक्षा क्या है उसकी और वो सही है या गलत है, बस ये बताना है, तुम आगे जा सकते हो। अगर मुझे तुम्हारा जवाब पसंद आया तुम्हें आगे जाने दूंगा, वरना पीछे की तरफ मुड़ लेना। वो जो chudail है ना उसे अपनी बीवी समझकर खिसक लेना, तुम्हारे वाली तुम्हें नहीं मिलने वाली। मैं अब वहीं खड़ा खड़ा कांप रहा और मैंने कहा, बताओ, सुनाओ कहानी सुनाओ, मैं सुनने को तैयार हूँ। उसने वो कहानी ज़्यादा लंबी नहीं सुनाई थी, लेकिन मुझे नहीं पता था उसका जवाब क्या देना है। उसने कहानी सुनानी शुरू की। एक राजा था, उसे रानी से प्यार हो गया, लेकिन सारी दुनिया उनके खिलाफ थी। वो उन दोनों को एक साथ देख ही नहीं सकती थी।
इसके बाद लोगों ने मिलकर उस राजा को मार डाला। बताओ लोगों ने सही किया या गलत किया? मैंने कहा प्यार किसी को भी हो सकता है। उस राजा को अपनी रानी से प्यार हुआ था, इसमें गलत क्या है? लोगों ने उस राजा को क्यों मार डाला? मैं सारी दुनिया को गलत मानूंगा। तब उस पिशाच ने कहा, तुम तो बड़े कमीने लगते हो। वो राजा किसी और राज्य का था, उसकी तीन बीवियां पहले से थी और किसी और राजा की बीवी पर गंदी नज़र रखता था, उस रानी पर आशिकी मारा करता था। लोगों ने पकड़कर मार दिया। तो बताओ गलत हुआ ये तो? राजा वो रानी के पीछे पड़ा था जिसकी शादी पहले से हो चुकी थी। अच्छा किया लोगों ने। तुम्हारा जवाब गलत है, भागो यहाँ से, पीछे की तरफ भाग निकलो अब। मैंने उसको कहा मुझे मुझे एक और मौका दे दो, मुझे एक और मौका दे दो, माफ़ कर दो मुझे, मुझे माफ़ कर दो, मैं तेज़ दिमाग नहीं हूँ, तुम बहुत तेज़ दिमाग हो, बहुत अच्छे हो। उसने कहा ठीक है, एक और मौका। तो एक राजकुमार था, एक राजकुमारी थी और मंत्री ने कहा राजकुमार की शादी राजकुमारी से करवा दो। तो सबने मिलकर उस मंत्री को मार डाला। बताओ सही किया या गलत किया? मैं अब अपने सर के बालों को खींचने लगा था। मुझे नहीं पता ये कौन सा राजकुमार है, ये कौन सी राजकुमारी है, लेकिन इसमें ऐसा लग रहा था कि राजकुमार उस राजकुमारी से प्यार करता होगा और मंत्री ने कहा शादी करवा दो, इसमें गलत क्या है? मंत्री को मारने की तो बात ही नहीं बनी। वैसे भी ये राजकुमारी है, यानी उसकी शादी भी नहीं हुई, इसमें तो वो मंत्री गलत नहीं था, लोग गलत है। मैंने उसको कहा लोग गलत है, मंत्री को नहीं मारना चाहिए था। अगर राजकुमार की शादी राजकुमारी से नहीं होगी तो किससे होगी? तब उसने कहा तुम सच में बहुत घटिया इंसान हो। वो राजकुमार था, उसकी बहन राजकुमारी थी, वो मंत्री इतना घटिया था, बहन भाई की शादी करवाने की बात कर रहा था, सबने पीट पीट कर उसे मार डाला, सही किया बिल्कुल। मैं फिर से अपने सर के बालों को खींचने लगा था। ये कहाँ फंस गया मैं, ये कैसा पिशाच है, कैसी कहानियाँ सुनाता है, मेरे पास तो जवाब भी नहीं होता। उसने कहा भाग जा यहाँ से। मैं फिर से माफ़ी मांगने लगा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे आगे जाने का रास्ता बता दो। उसने कहा जवाब देना होगा, सुनाऊं एक और कहानी? मैंने कहा सुनाओ, एक और कहानी सुनाओ, इस बार सोच समझ कर जवाब दूंगा। उसने कहानी सुनानी शुरू कर दी। एक राजकुमार था, उसे एक राजकुमारी से प्यार हो गया। वो उससे शादी करना चाहता था, लेकिन उस जमाने में लोगों ने दोनों को पकड़ पकड़ कर मार डाला। बताओ सही किया या गलत किया? मैंने कहा अब अब मैं क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं? पहले ये बताओ वो राजकुमार की बहन तो नहीं थी? उसने कहा नहीं, बहन नहीं थी, वो जो राजकुमारी थी कहीं और की थी, जान पहचान तक नहीं थे उनमें। मुझे लगा इस बार तो मेरा जवाब सही होगा। मैंने कहा लोग गलत थे, लोगों को उन्हें नहीं मारना चाहिए था। एक राजकुमार को राजकुमारी से प्यार हो गया, इसमें गलत क्या है?
फिर वो पिशाच कहने लगा, तुम कितने अजीब हो, कितने घटिया हो। राजकुमारी एक लड़के का नाम था, तो उस राजकुमार को उस राजकुमारी से प्यार हो गया, यानी कि लड़के से प्यार हो गया। और उस ज़माने में ये शादियां नहीं हुआ करती थी। उन्हें लगा दो लड़के आपस में प्यार कर रहे हैं, उन्होंने पीट पीट कर मार डाला। उस ज़माने के हिसाब से तो सही था ना, तो तुम गलत हो, भागो यहाँ से। मैं गिड़गिड़ाने लगा था, रोने लगा था, ये कैसी कहानियाँ पूछ रहे हो, मेरे पास इनका जवाब नहीं है। तुम कोई मॉडर्न कहानी पूछो, कोई ऐसी जिसका जवाब मैं दे सकता हूँ। राजा महाराजाओं की कहानी मत पूछो, मॉडर्न कहानी पूछो, मॉडर्न कहानी पूछो। उसने मॉडर्न कहानी सुनानी शुरू कर दी। एक लड़का था, एक लड़की थी, दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। घर वालों को भी दोनों बहुत ज़्यादा पसंद थे। घर वाले खुद दोनों की शादी करवाना चाहते थे। दोनों ने सोचा वो कहीं भागकर मंदिर में शादी करेंगे। दोनों घर से भाग गए। किसी ने कोई आपत्ति नहीं जताई, लेकिन वो दो दिन बाद शादी करना चाहते थे। वो घर से भागे, लेकिन एक आदमी ने दोनों को मार दिया। बताओ उस आदमी ने गलत किया या सही किया? वो गलत आदमी है या सही आदमी है? मैंने कहा वो गलत है, सब मान चुके थे, सब कुछ सही था, उसने मारा वो गलत है। उसने कहा नहीं, वो आदमी तो ट्रक चलाता था और वो खुद सड़क पर घूम रहे थे, आशिकी मार रहे थे। उसका जरा सा ध्यान भटका, वो ट्रक के नीचे आ गए, मारे गए। इसमें ट्रक वाले की थोड़ी ना गलती है, गलती तो उनकी थी। सड़क पर आशिकी कौन मारता है? तुम फिर से गलत हो, भागो यहां से। मुझे उस पर गुस्सा भी आ रहा था। इसी के साथ मैं समझ नहीं पा रहा था उससे आगे कैसे निकलूं। मैंने खींच खींच कर अपने सर के बाल उधेड़ डाले थे और मैं कह रहा था मुझे जाने दो। उसने कहा जवाब देना होगा, जवाब देना होगा। और मैं जानता था वो जितनी पहेलियां पूछ ले, जितनी कहानियां पूछ ले, हर बार मुझे गलत साबित कर ही देगा। लेकिन तभी मेरा दिमाग चला और मैं उसको कहने लगा, यहाँ कहानियां सिर्फ तुम ही थोड़े ना सुनाओगे, यहाँ कहानियों से शिक्षा मिलनी चाहिए। कहानी मैं सुनाऊंगा, जवाब तुम देना, देखते हैं जवाब दे पाते हो या नहीं। वो थोड़ा सा घबरा गया। उसके बाद उसे फंसा फंसा सा महसूस होने लगा और अब मेरी बारी थी। मैंने उसको कहा, एक लड़का था, एक लड़की थी, दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। उनके घर वाले मान चुके थे, सारी दुनिया मान चुकी थी, लड़की मान चुकी, लड़का मान चुका, लेकिन दोनों की शादी नहीं हुई। बताओ क्यों? अब वो अपने सर को पकड़ रहा, सोच रहा, हर तरह की कैलकुलेशन उसने कर ली, उसके बाद उसके पास कोई जवाब नहीं। अंत में उसने कहा, लड़की नहीं मानी, लड़की को कोई और लड़का मिल गया। मैंने कहा नहीं, लड़की एक दिन पहले हार्ट अटैक के कारण मारी गई, इसलिए उनकी शादी नहीं हुई। फिर वो रो रहा था, गिड़गिड़ा रहा था और मैंने कहा कमीने अब जाने दे मुझे। रोता रहा वो, वहां से मुझे आगे जाने के लिए हाथ दे दिया, लेकिन रोता रहा। मैंने उसे फंसा दिया था। इस तरह दरवाजे से आगे मैं निकल पाया था।
मुझे सामने अनुष्का की रूह एक पेड़ से बंधी नजर आ रही थी और वो छूटने की कोशिश कर रही, लेकिन उसके सामने वैसा ही धुएं वाला जिन्न था जो मुझे देखते ही एक आकार में आ गया। वो गंजा सा जिन्न था और मेरी तरफ देखता हुआ हंस रहा। यहाँ तक पहुंच आए तुम, यहाँ तक पहुंच आए, अपने प्यार को पाना चाहते हो। मैं प्यार का दुश्मन हूँ, प्यार किसी को पाने नहीं देता। जब मुझे मेरा प्यार नहीं मिला तो मैं किसी को किसी का प्यार कैसे देने दे दूं। फिर वो मेरी तरफ भागता हुआ आ रहा था और उसके बड़े बड़े नाखून थे, एक हाथ में छोटा सा चाकू, और साफ लग रहा था ये मुझे मारने के लिए आ रहा है। मैंने भी भागना शुरू कर दिया, लेकिन दूसरी दुनिया में वो जिन्न उड़ नहीं सकता था, भाग सकता था। मैं भी उतनी तेजी से भाग रहा। उसे सांस नहीं चढ़ रही थी, मुझे सांस चढ़ रही थी और बार बार वो मेरा पीछा कर रहा। वो इलाका काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, पेड़ों से भरा हुआ, दीवारों से भरा हुआ। उनके बीच भूल भुलैया में उससे बचता हुआ कभी मैं इधर भाग रहा, कभी मैं उधर भाग रहा। हर बार मैं पेड़ के करीब पहुंचने की कोशिश करता तो वो सामने आ जाता और मारने की कोशिश करता। मुझे उससे दूर जाना पड़ता। वो मुझे छोड़ना नहीं चाहता था। हर बार मेरे करीब आने पर अलग अलग गाने सुनाने शुरू कर देता, लेकिन वो दर्द भरे गाने सुनता सुनता खुद भी रो रहा था। अब उसे लगने लगा था वो मुझे पकड़ नहीं सकता, इसीलिए मुझे भड़का रहा था। साले तुझसे लड़की कैसे पट गई? मैं जिन्न होकर लड़की नहीं पटा पाया, तुझसे लड़की कैसे पट गई? मैंने कहा मैं उससे प्यार करता हूँ। उसने कहा खाक तू प्यार करता है, साले तेरी जेब में पैसे तो थे नहीं, तूने उसे कैसे पटाया सच बता। मैंने कहा मैं उससे प्यार करता हूँ, उसे प्यार दिखाया, वो मुझसे प्यार करने लगी। उसने कहा तू तुझसे कोई प्यार कर ही नहीं सकता, आजा सामने से मुकाबला कर, अपने प्यार को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी नहीं दे सकता, सामने आ, छिप क्यों रहा है? मैंने कहा मुझे मुझे तुमसे डर लगता है। उसने कहा हाँ डर तो लगेगा, मैं प्यार नहीं पा पाया तो किसी को प्यार पाने नहीं देता, डर लगना चाहिए। तुझे मारूंगा, तेरे प्यार से दूर कर दूंगा, अगर तू उसके करीब जाने की कोशिश करेगा तो मैं तुझे मार डालूंगा, दूर जाएगा तो उसकी रूह आज़ाद नहीं होगी, यानी कोई भी मरे लेकिन वो आज़ाद नहीं हो पाएगी। वो मेरा पीछा करता ही रहा, करता ही रहा। मुझे लगा मुझे उस पिशाच के पास जाना चाहिए, वो पिशाच खतरनाक लगता है, मैं उसको वहां पर फंसाऊंगा और फंसने के बाद वो जिन वहां पर रुकेगा और मैं वापस भाग आऊंगा। जैसे ही मैं उस पिशाच के पास गया वो जिन्न भी वहां पर आ गया।
अब वो पिशाच उससे पहेलियां पूछ रहा था और वो जिन्न जवाब नहीं दे रहा, क्योंकि उसे आगे जाना था, जिन्न आगे जा नहीं पा रहा। पिशाच उससे लड़ने लगा। मैं आगे जाने की कोशिश करता तो वो जिन्न उस पिशाच को छोड़कर आगे निकल आता। अब कोई रास्ता नहीं था। जब मैं रूह के करीब जाने की कोशिश करता वो सामने आ जाता, यानी वो अनुष्का को आज़ाद करवाने नहीं देना चाहता था। मुझे लगा मैं फंस चुका हूँ। मैं वापिस आया, कोई तरीका सोच रहा था और मुझे कोई तरीका नहीं मिल रहा। मैं रोने लगा उस पिशाच के पास और उस पिशाच ने मुझे देखते हुए कहा, तुम्हें एक कहानी सुनाऊं, बहुत अच्छी लगेगी। उस कहानी को सुनने के बाद तुम्हारे आंसू छूमंतर हो जाएंगे। मैं तुम्हारी मदद तो नहीं कर सकता, लेकिन मेरा यकीन करो कहानी में फ़ायदा बहुत है, सीख मिलेगी सीख। मैंने कहा सुना दो, अब इस जख्म पर नमक तुम भी छिड़क दो, सुना दो कहानी। उसने कहा ये कोई राजा या राजकुमारी की कहानी नहीं है, ये एक chudail की कहानी है। इस किले में जब एक पागल खाना बनाया गया, एक ऐसी औरत आई थी जो जादूगरनी थी। वो जादू विद्या सीखती सीखती पागल हो गई थी। उसके बाद उसे पागल खाने में रखा गया, यहीं उसकी मौत हो गई। लेकिन मरने पर पता लगा था वो chudail नहीं चुड़ैला थी, यानी मर्द थी, chudail बनना चाहती थी और उस मर्द को मर्द ही पसंद थे, इसीलिए वो लड़की बने रहती थी। उसे सच्चा प्यार नहीं मिला था, बेचारी तड़प तड़प कर मरी थी। इसीलिए यहाँ एक और ऐसी ही पागल औरत थी, रुखसाना जान। वो उसके प्यार में पड़ गई क्योंकि वो भी औरत नहीं थी, वो एक मर्द थी। दोनों का प्यार परवान नहीं चढ़ पाया। अगर उस चुड़ैले के पास तुम एक जिन्न ले जाओ जो प्यार का तरसा हुआ हो, वो chudail हमेशा के लिए उसे अपने नाखूनों में नोच लेगी। फिर किसी का बदला भी ले लिया जाएगा और किसी को आज़ाद भी करवा लिया जाएगा। क्या कहते हो? मेरी आंखें चमक गईं। उसने साफ साफ तरीका ही बता दिया था। मुझे लगा कहानी सुनाकर बोर करेगा। बड़े अजीब लोग हैं, सीधे सीधे ही बता देते हैं, फिर भी कहानी कहते हैं, और जो कहानी होती है वो सीधे से दूर बहुत होती है। मैं भागा अब उस जिन्न की तरफ। वो जिन्न मेरे पीछे पड़ गया। वो छोटी तलवार सी, वो चाकू सा लिए हुए वो मेरे पीछे भागने लगा और पिशाच ने वो रास्ता दिया जाने का। मैं भागता भागता अब सीधा उस chudail के पास पहुंचा। वो chudail नहीं चुड़ैला थी। जैसे ही जिन्न वहां पर आया, मैं उस chudail को कहने लगा, मैं तुम्हारे लिए एक और जान लेकर आया हूं और इस बार ये रुखसाना जान नहीं है, उससे भी अच्छा तुम्हें एक ऐसा प्यार चाहिए था जिसके लिए तुम लड़की बन गए, और मैं एक ऐसे लड़के को लेकर आया हूं जिसे ज़िंदगी भर प्यार नहीं मिला।
वो chudail खुश थी और जैसे ही जिन्न मुझे मारने के लिए आया, वो chudail मेरी पीठ के पीछे छिपी थी। उसने उस जिन्न को पकड़ लिया। फिर मैं भागा उस पिशाच की तरफ और वो chudail उस जिन्न को नोच रही थी। वो दूर से कह रहा, मैं उसे छोड़ दूंगा, मुझे छुड़ा दे, मुझे छुड़ा दे। मैंने कहा, तेरी यही सज़ा है, तुझे प्यार नहीं मिला ना, अब तुझे ऐसा प्यार मिला है जो तुझे जाने नहीं देगा। तुझे एक ऐसे लड़के का प्यार मिलेगा जो लड़की बनकर chudail की तरह तुझसे चिपका रहेगा। वो जिन्न खुद को नहीं छुड़ा पाया, लेकिन मैंने अनुष्का की रूह को वहां से छुड़ा दिया। वापस आने के लिए मुझे एक और पहेली का सामना करना पड़ा और उस पिशाच की पहेलियों से बचने का तरीका मैंने जान लिया था। उससे एक अजीब सी पहेली पूछी और उसने आगे जाने दिया। वो chudail खुश थी, इतनी ज़्यादा खुश, उसने आगे जाने का रास्ता खुद दे दिया। वो जिन्न मुझे मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो chudail और वो रुखसाना जान उसे जाने नहीं देना चाहते थे। वहाँ उन तीनों ने अजीब सी लड़ाई शुरू कर दी थी। वो जिन्न बचकर जाना चाहता था, वो रुखसाना उसे पकड़ना चाहती थी या कहूँ चाहता था, वो chudail उसे पकड़ना चाहती थी या कहूँ चाहता था। वहाँ जंग लगी हुई थी छोटी सी जगह पर। मैं तो अनुष्का की रूह को लेकर वहां से निकला। जैसे ही दरबान के वो भाले वाले रास्ते से निकला, वो रूह बाहर निकलते ही गायब हो गई। मैं उसे ढूंढता रहा, वो नहीं मिली और इस तरह वो रात गुजर गई। कब गुजरी मैं नहीं जानता, मैं इतना थक गया था। बाद में मैं वापस पहुंचा अपने शहर और अनुष्का उठ चुकी थी कोमा से। उसके बाद अनुष्का को कुछ याद नहीं था, लेकिन उसने कहा सपने में वो एक जिन्न के साथ थी। वो जिन्न उसे पेड़ से बांध चुका था। मैंने अनुष्का को कभी ये सच नहीं बताया। मैंने उसको आज़ाद करवाया था और सच में उससे कितना प्यार करता था तब समझ पाया। मैं वो खुशकिस्मत इंसान हूँ जिसने अपने प्यार को भी पा लिया और किसी और को भी प्यार दिलवा दिया था। चाहे वो उस chudail की बात करूं, चाहे उस जिन्न की बात करूं। कभी कभी मुस्कुरा देता हूं ये सोचकर आजकल उस जिन्न के साथ क्या हो रहा होगा, क्या वो मान गया होगा या नहीं। हंसता हूं उसे याद करके और शायद आप भी हंस रहे होंगे। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा, जो शापित चीज़ें होती हैं उन्हें हाथ नहीं लगाना चाहिए। हो सकता है आप भी मेरी जगह होते और आपको भी वहां पर जाना पड़ता। क्या आप इस पहेलियों के किले को निपटा पाते और बचकर अपने प्यार को बाहर ला पाते, या रह जाते आप भी वहीं किसी चुड़ैले के पास या कोई रुखसाना जान के पास?